तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। सो फाइनली आज के इस वीडियो में भी हम लोग दो चैप्टर कंप्लीट करने वाले हैं, चैप्टर नंबर 22 और चैप्टर नंबर 23। दोनों चैप्टर गज़ल है और लास्ट गज़ल आप यूँ कह सकते हैं कि उसके बाद से आप लोगों का स्टार्ट होगा, खुद नविश्त स्टार्ट होगा और उसके बाद से अफसाना वगैरह आप लोगों को पढ़ना है, नज़्म वगैरह पढ़ना है, ठीक है। तो ये लास्ट गज़ल है khalilur rahman aazmi की। सबसे पहले दो गज़ल हम लोग पढ़े थे मिर्ज़ा गालिब की, उसके बाद से दो गज़ल यगाना चंगेज़ी की और आज हम लोग दो गज़ल पढ़ने वाले हैं khalilur rahman aazmi की। हर एक गज़ल के प्रत्येक लाइन को पढ़कर मैं उसका मानी बताऊंगी, ताकि अगर आप लोगों के एग्ज़ाम में किसी भी शेर को उठाकर कहे कि इसका तशरीह कीजिए तो आप लोग आसानी से किसी भी प्रत्येक शेर का तशरीह कर पाएँ आप लोग, ठीक है। बहुत सारा शेर देता है और उसमें से किसी दो की तशरीह करने के लिए कहता है, ठीक है। तो अगर आप लोगों को हर एक शेर का मानी पता रहेगा, ठीक है, हर एक गज़ल के प्रत्येक लाइन को, प्रत्येक शेर को पढ़कर मैं मानी बताई रहूँगी, तभी तो आप लोग तशरीह कर पाएंगे ना, यानी कि मानी लिख पाएंगे। देखिए शेर का मानी, उस शेर में शायर क्या बताने की कोशिश किया है वही लिख कर बयान कर देना ही क्या कहलाता है, तशरीह करना कहलाता है, ठीक है। तो कंप्लीट मैं आप लोगों को इन दोनों गज़ल के प्रत्येक लाइन को पढ़कर उसका मानी बता दूँगी, यानी कि तशरीह कर दूँगी अपने ज़ुबान से। उसके बाद से तो मानी जान जाने के बाद, अर्थ जान जाने के बाद आप लोग आसानी से उसी को लिख सकते हैं और तशरीह कर सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले समझेंगे हम लोग khalilur rahman aazmi के बारे में, जो कि इन दोनों गज़ल के शायर हैं। पहले, पहली जो गज़ल है ना, इसको चैप्टर नंबर 22 बना दिया गया है और जो दूसरी गज़ल है इसको चैप्टर नंबर 23 बना दिया गया है, यानी कि इन दोनों गज़ल के जो राइटर है, शायर, वो है khalilur rahman aazmi। तो सबसे पहले हम लोग khalilur rahman aazmi के बारे में कुछ डिटेल्स दिया गया है उसको समझ लेते हैं। और वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं कहूँगी कि आप लोग वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और जितना ज़्यादा हो सके आप लोगों को वीडियो को शेयर करना है ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सके। चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, हमारे वीडियोज़ को पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लीजिएगा ताकि जब भी, भी वीडियो अपलोड हो तो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे, ठीक है। समझते हैं khalilur rahman aazmi के बारे में। इनकी पैदाइश हुई थी 9 अगस्त 1927 ईस्वी को आज़मगढ़ के गांव सीधा सुल्तानपुर में। आज़मगढ़ का एक गांव है सीधा सुल्तानपुर, वहीं पर इनकी पैदाइश हुई थी 9 अगस्त 1927। देखिए khalilur rahman aazmi, इनके नाम में ही आज़मी यानी कि आज़मगढ़ के थे, इसी वजह से khalilur rahman aazmi इसे रिलेट कर सकते हैं, ठीक है। तो आज़मगढ़ में इनकी पैदाइश हुई थी। बीए की तालीम के दौरान जो है ना, इन्होंने एक रिसाला कायम किया जिसका नाम था निगाह। रिसाला का मतलब होता है पत्रिका, ठीक है। तो बीए की जब ये पढ़ाई कर रहे थे तो बीए की तालीम के दौरान ही इन्होंने एक रिसाला यानी कि पत्रिका निगार नाम से कायम किया, ठीक है। उन्नीस सौ बावन ईस्वी में ये लेक्चरर शोबा उर्दू अलीगढ़ में मुलाजमत भी करने लगे थे। 1927 में इनकी पैदाइश हुई थी और 1952 में जो है ये लेक्चरर के ओहदे पर सुबुकदोश सॉरी लेक्चरर के ओहदे पर इनको मुलाजमत मिल गई, यानी कि शोबा उर्दू अलीगढ़, अलीगढ़ में जो उर्दू का डिपार्टमेंट था ना, वहाँ पर ये लेक्चरर बन गए और लेक्चरर के तौर पर यहाँ पर मुलाजमत करने लगे, यानी कि नौकरी करने लगे 1952 ईस्वी में, ठीक है।
एक साथ याद रखिएगा, ये शायर और नक्काद दोनों हैं, यानी कि शायर भी हैं और नक्काद भी, यानी कि शेर व शायरी भी करते हैं और तनकीद भी लिखा करते हैं। नक्काद किसे कहते हैं? जो तनकीद लिखता हो। अब तनकीद मत पूछिएगा आप लोग कि तनकीद किसे कहते हैं, क्योंकि तनकीद मैं आप लोग को बार बार बताई हूँ, ठीक है। आप लोग को कमेंट बॉक्स में लिख कर बताना है कि तनकीद किसे कहते हैं और नक्काद किसे कहते हैं। जो तनकीद लिखता है उसे नक्काद कहते हैं। तनकीद आप लोग बताइए कमेंट बॉक्स में, ठीक है। किताब का नाम दिया गया है khalilur rahman aazmi की एक किताब का नाम है आप लोगों के बुक में, जिसका नाम है नई नज़्म का सफ़र। ये काफ़ी मशहूर इनका किताब है, याद रखिएगा, हो सकता है कि आप लोग एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछ दे, ठीक है। तो khalilur rahman aazmi की एक किताब का नाम है नई नज़्म का सफ़र और इनका इंतकाल हो गया था 1 जून 1978 ईस्वी को, लगभग 51 साल की उम्र में, ठीक है। तो 1 जून 1978 को khalilur rahman aazmi का इंतकाल हो गया, उस वक्त वो 51 साल के थे। और इनके कुछ शेरी मजमुआ का नाम दिया गया है और ख़ास तौर से तीन, यानी कि तीन शेरी मजमुआ का नाम दिया गया है। शेरी मजमुआ का मतलब क्या होता है? शेर व शायरी का किताब। तो तीन शेर व शायरी का किताब का नाम दिया गया है आप लोगों के बुक में, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। पहला का नाम है कागज़ी पैरहन, जो कि 1955 ईस्वी में शाये हुआ, यानी कि प्रकाशित हुआ। दूसरा का नाम है नया अहदनामा, जो कि 1965 ईस्वी में शाये हुआ, यानी कि प्रकाशित हुआ। और उसी तरीके से तीसरा का नाम है ज़िंदगी ए ज़िंदगी, जो कि 1983 ईस्वी में शाये हुआ, यानी कि प्रकाशित हुआ। तो ये तीनों शेर व शायरी की किताब है। यहाँ तक कि आसमां ये आसमां ए आसमां, ये भी शायरी का किताब है, जो कि ये 2000 में प्रकाशित हुआ था, ठीक है। तनकीदी मज़ामीन के मजमूए भी हैं, यानी कि तनकीद की मज़ामीन के मजमूए यानी कि किताब, जैसे कि फ़िक्र व फ़न 1956 ईस्वी में इसको प्रकाशित किया गया था, ज़ाविया निगाह ये 1966 ईस्वी में प्रकाशित किया गया था और मज़ामीन नौ ये 1977 ईस्वी में प्रकाशित किया गया था, ठीक है। तो ये तनकीदी मज़ामीन की किताब है। और उसके अलावा रशीद अहमद सिद्दीकी के निगरानी में इन्होंने तहकीक का काम किया था, यानी कि रिसर्च का काम किए थे। किसके निगरानी में? तो रशीद अहमद सिद्दीकी के निगरानी में। इनका एक तहकीकी मकाला भी है जिसका नाम है उर्दू अदब में तरक्की पसंद अदबी तहरीक। ये याद रखिएगा, क्वेश्चन पूछ देता है कि khalilur rahman aazmi के तहकीकी मकाला का नाम क्या है, ऑप्शन में दिया रहेगा उर्दू अदब में तरक्की पसंद अदबी तहरीक, और इसको प्रकाशित किया गया था 1972 ईस्वी में। अच्छा, ये जो तीन शेरी मजमूए हैं ना, इसमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कागज़ी पैरहन, क्योंकि इससे बार बार क्वेश्चन पूछा गया है, तो इसको याद रखिएगा। कागज़ी पैरहन किसका शेरी मजमुआ है, इस तरह से भी क्वेश्चन पूछा गया है। या फिर khalilur rahman aazmi का शेरी मजमुआ कौन सा है, ऑप्शन में दिया रहेगा कागज़ी पैरहन, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। khalilur rahman aazmi जो है वो बहादुर शाह ज़फ़र पर भी एक किताब लिखे थे जिसका नाम था नवाए ज़फ़र। और मसनवी, इन्होंने मसनवी एक था जिसका नाम था सहरुल बयान, यानी कि ये सहरुल बयान ये जो मसनवी था इस पर इन्होंने मुकदमा भी लिखा था और एक किताब इन्होंने लिखा था मुकदमा कलाम आतिश, जो कि उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी में प्रकाशित किया गया। ठीक है, तो ये कुछ इनके किताबों के नाम थे जो कि याद रखना है। हालांकि जहाँ जहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है वो मैं आप लोगों को बता दी। शेरी मजमुआ से पूछेगा, कागज़ी पैरहन ज़्यादा मतलब यहीं से पूछा जाता है। उसके बाद से तहकीकी मकाला पूछ सकता है आप लोगों के एग्ज़ाम में, और ये तो पूछा नहीं गया है आज तक, लेकिन हो सकता है कि आप लोग एग्ज़ाम में पूछ दें। सहरुल बयान ये जो मसनवी था इस पर इन्होंने मुकदमा लिखा था, तो ये भी क्वेश्चन नहीं पूछा गया है, लेकिन बिहार बोर्ड का कोई भरोसा नहीं है, खखोर खखोर कर अब क्वेश्चन पूछ रहा है। तो हर एक पॉइंट को आप लोग को याद रखना ज़रूरी है। उर्दू में अगर आप लोग चाहते हैं कि 95 प्लस आए, देन जो कुछ भी मैं आप लोगों को बोल रही हूँ उस पर 100% खरा उतरिए, वो काम कीजिए जो मैं आप लोगों को कम्प्लीटली बोल रही हूँ करने के लिए। ठीक है, तो हर एक पॉइंट जो मैं बोर्ड पर लिख देती हूँ वो आप लोगों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। स्क्रीनशॉट ले लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन हर एक पॉइंट को अंडरलाइन करके हाईलाइट करके याद ज़रूर रखिएगा अपने माइंड में। ठीक है, तो ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट। हालांकि इसका पीडीएफ भी टेलीग्राम पर अपलोड कर दिया जाता है। अगर आप लोग टेलीग्राम से नहीं जुड़े हैं तो Gyapan academy official Telegram channel का नाम है, लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी डाल दिया गया है। टेलीग्राम चैनल का आप लोग जुड़ सकते हैं और इसका पीडीएफ आप लोग टेलीग्राम चैनल से जुड़कर भी ले सकते हैं। अदरवाइज़ अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं, ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट। अब बारी आती है तशरीह करने की। चलिए इन दोनों गज़ल की मैं तशरीह कर देती हूँ। सबसे पहले मैं पहली गज़ल की तशरीह करूँगी तो चैप्टर नंबर 22 कंप्लीट हो जाने वाला है, और फिर दूसरी गज़ल की तशरीह करूँगी तो चैप्टर नंबर 23 कंप्लीट हो जाने वाला है। फटाफट चलिए दोनों चैप्टर को हम लोग कंप्लीट करते हैं। देखिए पहली गज़ल को मैं पढ़ रही हूँ। पहली गज़ल के शुरुआत में लिखे हैं khalilur rahman aazmi। बहुत ही अच्छा, मतलब आप यूँ कह सकते हैं शेर को पढ़ेंगे और उसका मतलब समझेंगे तो आप लोगों को लगेगा कि हाँ वाकई में लिखा गया है शेर। देखिए पहली गज़ल का पहला शेर है कि इस पर भी दुश्मनों का कहीं साया पड़ गया, गम सा पुराना दोस्त भी आखिर बिछड़ गया। यहाँ पर khalilur rahman aazmi क्या बोल रहे हैं पहले शेर में, कह रहे हैं कि इस पर भी दुश्मनों का कहीं साया पड़ गया, गम सा पुराना दोस्त भी आखिर बिछड़ गया। यानी कि हमारे पास खुशी तो थी ही नहीं, गम सा मेरे पास एक पुराना दोस्त था, उस पर भी दुश्मनों का साया पड़ गया, और गम सा ये मेरा पुराना दोस्त ये भी आखिर मुझसे बिछड़ ही गया। जी चाहता तो बैठते यादों की छाँव में, ऐसा घना दरख्त भी जड़ से उखड़ गया। ये भी बहुत ही खूबसूरत शेर है। और यहाँ पर khalilur rahman aazmi यानी कि शायर कह रहे हैं कि मेरा भी जी करता है, मेरा भी मन करता है कि मैं भी यादों की छाँव में बैठूँ, हमारे जो अपने लोग हैं उनको मैं याद करूँ, यादों की छाँव में बैठूँ, लेकिन ऐसा घना दरख्त भी जड़ से उखड़ गया। लेकिन मेरा ऐसा किस्मत, मेरा ऐसा मुकद्दर कि ये जो यादों का घना दरख्त है ना, वो जड़ से उखड़ गया है। हमारे अपने लोगों की यादें हमारे पास है ही नहीं। बस इतनी बात थी कि अयादत को आए लोग, दिल के हर एक ज़ख्म का टाका उधड़ गया। एक बार फिर से पढ़िए। बस इतनी बात थी कि अयादत को आए लोग, दिल के हर एक ज़ख्म का टाका उधड़ गया। यानी कि यहाँ पर शायर कह रहे हैं कि बस इतनी सी बात थी कि हमारी तबीयत ख़राब थी और लोग हमसे हाल चाल पूछने के लिए आए थे। मतलब कि लोग आते हैं ना, जब तबीयत ख़राब होती है तो लोग पूछने के लिए आते हैं कि ठीक हो कि नहीं हो, तबीयत पहले से कैसी है, बेटर फील हो रहा है कि नहीं, ठीक है। लोग पूछताछ करने के लिए आते हैं, पड़ोसी वगैरह सभी लोग आ जाते हैं जब तबीयत ख़राब होती है तो। तो उसी तरीके से यहाँ पर शायर कह रहे हैं कि बस इतनी सी बात थी कि मेरी तबीयत ख़राब हो गई थी और लोग इयादत के लिए आए थे, यानी कि हमसे पूछताछ के लिए आए थे, मतलब मेरा तबीयत का हाल पता करने के लिए आए थे कि मैं पहले से बेटर फील कर रहा हूँ कि नहीं, ठीक है। तो बस इतनी सी बात थी कि लोग अयादत के लिए आए थे, लेकिन दिल के हर एक ज़ख्म का टाका उधड़ गया। यानी कि जब लोग अयादत के लिए हमसे पूछने के लिए आए ना, तो हमारी यादें ताज़ा होने लगी, और जब यादें ताज़ा होने लगी, जिस जिस तरह से लोग हमारे पास मिलने के लिए आ रहे थे और उनकी यादें जो है ना जब ताज़ा हो रही थी, तो मेरे दिल के हर एक ज़ख्म का टाँका उधड़ गया। यानी कि दिल पर जो हमें ज़ख्म मिला था उसका हर एक टाँका उधड़ गया, ठीक है। यारों ने खूब जाके ज़माने से सुलह की, मैं ऐसा बददिमाग यहाँ भी पिछड़ गया। यहाँ पर बोल रहे हैं शायर कि यारों ने खूब जाके ज़माने से सुलह की, यानी कि ज़माने के हिसाब से हमारे यार दोस्त जो है ना वो ढलते चले गए, लेकिन मैं ऐसा बददिमाग कि मैं यहाँ पर भी पिछड़ गया। मुझे भी ज़माने के हिसाब से जो है ना बदल जाना चाहिए था। हमारे जो दोस्त हैं, हमारे जो यार हैं, वो ज़माने के हिसाब से बदलते चले गए, ज़माने के हिसाब से वो सुलह करते चले गए, लेकिन मैं ऐसा बददिमाग कि मैं यहाँ पर भी पिछड़ गया। कोताहियों की अपनी मैं तावील क्या करूँ, मेरा हर एक खेल मुझी से बिगड़ गया। यहाँ पर शायर कह रहे हैं कि मैं अपनी कोताहियों, मैं अपनी गलतियों की तावील क्या करूँ, मेरा हर एक खेल मुझी से बिगड़ गया है। अब क्या बताएं क्या था ख़यालों के शहर में, बसने से पहले वक्त के हाथों उजड़ गया। ये लास्ट लाइन है और यहाँ पर Khalilur rahman aazmi यानी कि शायर कह रहे हैं कि अब हम क्या बताएं क्या था ख़यालों के शहर में, मेरे ख़यालों के शहर में क्या क्या था, अब हम क्या बताएं। वो ख़यालों का शहर जो है बसने से पहले ही वक्त के हाथों उजड़ गया। तो अब मैं क्या बताऊं कि ख़यालों के शहर में क्या क्या था, ठीक है। तो ये पहली गज़ल हो जाती है कंप्लीट। अब चलिए मैं आप लोगों को दूसरी गज़ल भी पढ़ती हूँ और इसका तशरीह करती हूँ, यानी कि मानी बताती हूँ। ध्यान से सुनना है आप लोगों को, बहुत ही खूबसूरत खूबसूरत गज़ल मैं आप लोगों को पढ़कर सुना रही हूँ। देखिए लिखा गया है दूसरी गज़ल के स्टार्टिंग में कि हम बांसुरी पर मौत की गाते रहे नगमा तेरा, ए ज़िंदगी ए ज़िंदगी रुतबा रहे बाला तेरा। इसका मतलब आप लोग समझते हैं, इसका मतलब ये हुआ कि हम बांसुरी पर मौत की गाते रहे नगमा तेरा।
ए ज़िंदगी ए ज़िंदगी रुतबा रहे बाला तेरा, यानी कि हमारे सामने मौत खड़ी थी, ठीक है, लेकिन मुझे ज़िंदगी से इतना प्यार था कि मौत की बांसुरी पर भी हम ज़िंदगी का नगमा गा रहे थे। यानी कि यहाँ पर शायर कह रहे हैं कि मैं मरना नहीं चाहता, मुझे ज़िंदगी से इतना प्यार है कि मौत हमारे सामने खड़ी है, लेकिन मौत के सामने मैं ज़िंदगी का नगमा गा रहा हूँ। तो इसी वजह से बोल रहे हैं ए ज़िंदगी ए ज़िंदगी रुतबा रहे बाला तेरा, यानी कि ए ज़िंदगी ए ज़िंदगी तेरा मर्तबा बड़ा रहे। ठीक है, आगे देखिए लिखा गया है, अपना मुकद्दर था यही ए मुंबई आसूदगी, बस्तिश नगी बस्तिश नगी गोपास था दरिया तेरा। यहाँ पर शायर कह रहे हैं कि मेरी ऐसी फूटी किस्मत, मेरा ऐसा मुकद्दर कि हमें प्यास लगी हुई थी और हमारे सामने दरिया भी था, लेकिन मुझे प्यास से इतनी मोहब्बत थी कि मैं उस दरिया से पानी भी नहीं जाकर पी सकता था। ठीक है, इस गांव से उस गांव तक जंजीर गम के फासले, मंजिल तो क्या हमको मिले, चलता रहे रास्ता तेरा। यहाँ पर शायर कह रहे हैं कि इस जगह से लेकर उस जगह तक, यहाँ से लेकर वहाँ तक, चारों तरफ मैं चलते चला जा रहा हूँ, रास्ता चल रहा हूँ, चलते चला जा, इधर उधर भटक रहा हूँ, लेकिन मुझे मंजिल नहीं मिल पा रही है। चल तो रहा हूँ मैं, लेकिन मंजिल तो क्या हमको मिले, हमको मंजिल नहीं मिल पा रही है। तू कौन था, क्या नाम था, तुझसे हमें क्या काम था, हर पर्दे दिल पर अभी धुंधला सा एक चेहरा तेरा। यहाँ पर बोल रहे हैं शायर कि मेरे दिल के पर्दे पर तेरा अभी तक एक धुंधला सा चेहरा दिखाई देता है हमें। आखिर तू कौन था, तेरा क्या नाम था और तुझसे हमें क्या काम था। ठीक है, यानी कि यहाँ पर शायर पूछ रहे हैं कि आखिर तुम कौन हो, तुम कौन थे, तुम, तुम्हारा क्या नाम था और तुझको मुझसे क्या काम था कि हर पर्दा दिल पर अभी धुंधला सा एक चेहरा तेरा, अभी भी हमारे दिल के पर्दे पर तेरा एक धुंधला सा चेहरा दिखाई देता है। सूरज है गोना मेहरबां, है सर पे नीला साहिबां, ए आसमां ए आसमां दायम रहे साया तेरा। ये लास्ट लाइन है और यहाँ पर शायर कह रहे हैं कि सूरज हम पर कितना भी ना मेहरबान क्यों ना हो जाए, ठीक है, कितना भी तेज़ धूप क्यों ना हो जाए, सूरज जो है ना कितनी भी अपनी गर्मी को क्यों ना बढ़ा दे, ठीक है, लेकिन है सर पर नीला साहिबा, यानी कि सर पर नीला आसमान है। और वही बोल रहे हैं कि ए आसमां ए आसमां दायम रहे साया तेरा, तुम हमेशा अपने इस साया को दायम रखना और कायम रखना, क्योंकि सूरज चाहे हम पर कितना भी ना मेहरबान क्यों ना हो जाए, बचाता तो ए नीला साहिबा तू ही है। तो इसी वजह से आसमान को बोल रहे हैं कि ए आसमां तू हमेशा इस जहाँ में कायम रहना, दायम रहना। ठीक है, और यहाँ पर फाइनली दूसरी गज़ल भी कंप्लीट हो जाती है और दोनों चैप्टर पूर्ण रूप से कंप्लीट हुआ, चैप्टर नंबर 22 और 23। तो I hope आप लोगों को ये दोनों चैप्टर और जो भी गज़ल का मैं तशरीह की, मानी बताई, वो समझ में आया होगा। समझ में आए तो कमेंट बॉक्स में लिख कर बताएं और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। ये अटेंडेंस के तौर पर समझिए कि लाइक कर देना है, आज के इस वीडियो को आप लोग देखे हैं, अटेंडेंस बना दीजिए लाइक करके, ठीक है। तो लाइक कर दिए और जितना ज़्यादा हो सके शेयर कर देना है आप लोगों को अपने पड़ोसी, अपने दोस्तों के पास, ताकि सभी लोग भी इस वीडियो का लाभ उठा सके। चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं तो मैं बार बार कहती हूँ कि चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो तो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे, ठीक है। तो फिर मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।